आज हमने बनाया है टूटी फ्रूटी cake. इसको आप आसानी से घर पे बना सकते हैं। अगर आप फर्स्ट बार भी बेकिंग कर रहे हैं तो आप इसको आसानी से घर पे बना सकते हैं। और ये एकदम परफेक्ट Recipe है, तो आप वीडियो को स्किप ना करें, पूरा इसको ध्यान से देखें। तो अब हम एक बाउल में एक कप सूजी लेंगे। आप बारीक या बड़ी जो भी सूजी आपके पास है वो सूजी आप ले सकते हैं। और इसमें आधा कप हम चीनी ऐड करेंगे। ये हमने पूरी ली है, पिसी हुई चीनी का यूज नहीं किया है। और अब हम इसको मिक्स करके हमने गुनगुना दूध लिया है। तो हमने एक कप गुनगुना दूध लिया है, तो थोड़ा दूध हम इसमें ऐड करेंगे, आधे से ज़्यादा ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और थोड़ा दूध हम इसमें अभी इसमें थोड़ा सा हम और ऐड करेंगे और इसको 20 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए साइड में रख देंगे। जब तक ये रेस्ट करेगा तब तक हम जिस cake टिन में हमें ये cake बेक करना है उसको हम तैयार कर लेंगे। तो इस तरह से आप जिस भी टिन में बेक करते हो तो आप इस तरह से रख के पेन से इस तरह से आप इसको ड्रॉ कर दें, उसके बाद कैंची की सहायता से कट कर दें। और अब हम इसको ऑयल लगा देंगे। और अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो ऑयल लगाने के बाद इसको आटे या मैदे से डस्ट कर दें, जिससे कि आपका cake आसानी से निकल जाएगा। और अब हम इसको एक साइड में रखेंगे। ये हमने टूटी फ्रूटी ली है, वन फोर्थ कप टूटी फ्रूटी ली है और हम इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। ऑप्शनल, अगर आप चाहे तो ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं और अगर स्किप भी कर सकते हैं। और हम ये गेहूं का आटा लेंगे और इसको मिक्स कर देंगे, जिससे क्या अपनी टूटी फ्रूटी और ये तले में cake में नीचे तले में बैठेगी नहीं। और अब हम इसको ये इस तपेली में बना रहे भगोने में, तो इस पर घरंगा रख दिया और इसको प्रीहीट होने के लिए हम साइड में रख देंगे। 20 मिनट हो गए हैं। अब इस बैटर को हम मिक्स कर लेंगे और एक मिक्सी का जार लेंगे, उसके अंदर इसको ऐड करेंगे। और अब हम इसके अंदर one fourth cup milk powder, one fourth cup custard powder और one fourth cup oil, without smell oil का आपको यहाँ पे यूज करना है। अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिल्क पाउडर से इसका एक मिल्क की टेस्ट अच्छे से आएगा और कस्टर्ड पाउडर इसको रिच फ्लेवर देने में आ, अच्छा लगेगा। तो हमने वेनिला फ्लेवर का कस्टर्ड पाउडर लिया है, क्योंकि हम इसको मैदे से नहीं बना के सूजी से बना रहे हैं। तो आप इसमें ये कस्टर्ड पाउडर और ऐड करेंगे तो इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा। और इस तरह अगर आप इस Recipe को बराबर प्रॉपर फॉलो करोगे तो आपका जो cake है वो एकदम परफेक्ट बनेगा। ये देखिए, क्योंकि हमने सूजी ऐड करी है तो हल्का सा दरदरा रहेगा, एकदम बारीक ये नहीं पिसाएगा। इस तरह का हमें ये बैटर चाहिए। ये देखिए, अगर हमने एक कप में से दूध हमारा बच गया है, क्योंकि हर सूजी की क्वालिटी अलग होती है, तो अगर आपको रिक्वायर लगे तो आप पूरा भी ऐड कर सकते हैं। ये इतना दूध हमारा बच गया है। इस तरह का अपना ये इसका बैटर होना चाहिए। देखिए, न ज़्यादा पतला न ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए। अब हम इसके अंदर बेक ये टूटी फ्रूटी ऐड कर देंगे जो हमने आटे से कोट करी थी। हमने गेहूं के आटे से इसको कोट किया था। आप इसकी मात्रा को कम ज़्यादा कर सकते हैं। आप चाहे तो इसमें द्राक्ष का भी यूज कर सकते हैं। इसको मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे one T S P baking powder और half T S P baking soda हम यहाँ पे डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसके अंदर विनेगर ऐड करेंगे और विनेगर की जगह आप नींबू के जूस का भी यूज कर सकते हैं, जिससे क्या कि ये एक्टिव है बेकिंग पाउडर और अपने खाने का सोडा डाला है वो एक्टिवेट हो जाए। और अब हम इसको बेक करने के लिए रख देंगे। तो हमारा टीन थोड़ा छोटा है बेकिंग, तो जो बैटर बच गया तो उसको हम इडली मोल्ड में डाल देंगे। तो उसको हम स्टीम करके बनाएंगे। ये हमने थोड़ी सी टूटी फ्रूटी ऊपर से भी ऐड कर दी है और इसको हल्का सा हम टेप कर देंगे और इसको 40 से 45 मिनट पे हम लो फ्लेम पे इसको बेक करेंगे। और इसको अब हम ढक्कन लगा देंगे और अगर आपकी प्लेट कहीं साइड में से निकल तो इसके ऊपर आप वजन रख दें और इसको बेक होने के लिए रख देंगे। अब हम दूसरी तरफ स्टीमर लेंगे और उसमें पानी डाल के उसको स्टीम कर देंगे। जब अच्छे से स्टीम हो जाएगी, जब पानी गर्म होगा उसके बाद ही हम इसको मोल्ड को रखेंगे। तो इसको हमने इडली मोल्ड को ऑयल से ग्रीस कर दिया है और इसको हम 15 मिनट तक स्टीम होने देंगे। इसमें भी ऊपर से हम टूटी फ्रूटी ऐड करेंगे। इसको low to medium medium flame पे इसको हम 15 मिनट तक स्टीम होने देंगे। तो हमारे ये देखिए 15 मिनट हो गए। इसके बाद हम इसको चेक करेंगे। एक नाइफ हमने इसमें डाला है और ये हमारा नाइफ क्लीन निकल गया है। और अब इसको थोड़ी देर ठंडा होने के बाद हम इसको निकालेंगे। और ये हमारे 45 मिनट हो गए। तो इसके बाद हमने इसको निकाला और एक नाइफ इंसर्ट किया तो एकदम क्लीन निकल आया। तो गैस की फ्लेम को बंद करके आप इसको डायरेक्ट ज़मीन पे नहीं रखें, किसी कूलिंग रैक पे या किसी उसके ऊपर रखें। ये ठंडी होने के बाद हमने ये इडली निकाल दी है। आप इसको इडली भी बोल सकते हैं। ये देखिए बहुत ही बढ़िया है। ये देखिए इस तरह से भी आप बच्चों को बना के दे सकते हैं। और ये देखिए आप हमारा cake देखिए कितना बढ़िया बना है, कितना अच्छे से ये राइज हुआ है। तो बटर पेपर लगाने से आसानी से निकल जाता है। और ये देखिए कितना इसका बढ़िया टेक्सचर आया है। तो अब हम इसको कट करेंगे। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप इसको बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं और इसको 3 से 4 दिन तक आप स्टोर करके भी रख।